हर लड़के को एक सवाल का जवाब ज़रूर देना होता है अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी कि क्या मैं सच में एक मर्द हूँ? ये कड़वी सच्चाई आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप समाज की सुनोगे कि मर्द कैसे बनते हैं तो एक दिन ऐसा आएगा जब आपके अंदर की सारी मैस्कुलिन एनर्जी खत्म हो चुकी होगी। कमज़ोरी और लो टेस्टोस्टेरोन में सारी ज़िंदगी काटनी पड़ेगी। कोई तो रीजन है कि हमारे पूर्वजों का टेस्टोस्टेरोन इस जनरेशन के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा था। उनकी हड्डियाँ भी ज़्यादा मज़बूत होती थी। अब ध्यान से सुने, एक लड़के से मर्द बनना हमेशा से ही एक चुनौती रही है। पर अभी इस दौर में ये सबसे ज़्यादा मुश्किल हो चुका है, क्योंकि सही गाइड करने वाले ना के बराबर हैं। आप में से बहुत ही कम ऐसे भाई होंगे जो ये बोल पाए कि हमें ब्रह्मचर्य की शिक्षा सही समय पर मिल गई थी। मैक्सिमम लड़कों को भटकाया जाता है ताकि वो कमज़ोर बने रहें और उनको कंट्रोल करना आसान हो। पर हम ऐसा नहीं होने देंगे मित्र। इस वीडियो में हम सब मिलकर चार ऐसे संकल्प लेने वाले हैं, जिससे कोई भी लड़का अपने आप को एक शक्तिशाली मर्द में बदल सकता है, फिर चाहे उसकी उम्र कितनी भी हो। नंबर वन, टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाओ। ये हार्मोन सबसे बड़ा रोल प्ले करता है कि आप कितने मैस्कुलिन हो और कैसा प्रभाव आप छोड़ पाते हैं लोगों पर। आप देखें, कोई भी वो लड़का जिसका ये हार्मोन कम है, वो कभी फील ही नहीं कर सकता कि असली मर्द होना कैसा लगता है। अपने आसपास किसी जानवर को देखना, वो कैसे बदल जाता है अगर उसकी यौन क्षमता चली जाती है। आप पाएँगे कि वो जानवर मोटा और आलसी हो चुका है, उसमें कोई एनर्जी नहीं रहती। तो अगर आप चाहते हैं अपने ब्रह्मचर्य ऊर्जा और टी लेवल को बढ़ाना, तो बिना रुके नब्बे दिन तक ब्रह्मचर्य का पालन कर लें। फिर आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा शरीर में। नंबर टू, तीव्र इच्छा शक्ति का विकास। अब चाहे वो ब्रह्मचर्य हो या फिर आपके गोल्स, विल पावर के बिना कुछ भी संभव नहीं। सबसे पहले स्मॉल एक्शंस लेना शुरू करें, फ़िज़िकल, मेंटल और स्पिरिचुअल लेवल पर, और धीरे धीरे उसको बढ़ाते जाएँ। असली मर्द जानते हैं कि ये मुश्किल होगा करना, फिर भी वो उसको करते हैं। नंबर तीन, अपनी ज़िंदगी को ओन करो। किसी को ब्लेम नहीं देना, कोई बहाना नहीं, सारी रेस्पॉन्सिबिलिटी अपने पर ले लो। ऐसे सीखोगे और तेज़ी से ग्रो कर जाओगे। बस अपने आप से ईमानदार रहना। प्रॉब्लम को लेकर परेशान होने में एनर्जी वेस्ट मत करना, उसका सॉल्यूशन निकालने में लगा देना। इस तरह से जीना शुरू कर दो, आपको एहसास होगा कि इसमें कितनी शक्ति है। और नंबर चार, अपने आप को पहचानो। समझो जब आप कमरे में अकेले होते हैं तो आप कौन हैं, आप क्या मानते हैं और किस चीज़ के लिए आप संघर्ष करते हैं दिन रात। ये सबसे ज़रूरी है। तेईस साल का लड़का भी असली मर्द एक आदमी बन जाता है अगर वो अपने आप को समझ ले। एक शक्तिशाली मर्द की पहचान ये भी है कि वो अपनी मर्दाना ताकत को वेस्ट नहीं करता। और अगर आपने भी इसे नष्ट नहीं होने दिया तो इस वीडियो को लाइक करें। हमने सभी लड़कों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्रह्मचर्य वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसे जरूर से देखें, काफी फायदा होगा। telegram और इंस्टाग्राम पर भी जुड़े हमारे साथ, उसके डिटेल्स आपकी स्क्रीन पर हैं। खुद पे ध्यान दो, दुनिया पर ध्यान देगी। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।